एक नीजी कंपनी में सेल्स ओफिसर के पद पर कारे रत 24 वर्षय यूव की गाउं में ही संदिग दहालातों में लाश बरामद हुई मामला पलवल के हसनपुर गाउं का है मृतक मोहन शर्मा की छाती में गोली लगी हुई थी और कट्टा भी शाव के पास से ही बरामद हुआ वही अब मृतक के परिजनों ने अज्यात लोगों पर हत्या का आरोप लगाया है हसनपूर ठाना प्रभारी जितेंदर कुमार ने इस बारे में जानकारी दी वहन शाम है गुर्प भी माप नंद किशोर का लड़का है यह गाओं खामभी लड़का है यह उमर इसकी सोविशवर से है गरवाले इंदर कास दी है कि महारा लड़का कल शाम पाथ बज़े कर से जाया था तो गुमने के लिए यह कंपनी में काम करता है यह सेल्स ऑफिशर क्यार करता है और शाम कुमने के लिए गया था गाहूं के लड़के मिले सको गाहँ के मिले उनसे बहुत है कि माहिर तेरी तुमारी बाइडी और कट्टा वहां डेट बूड़ी के पास कट्टा मिले है और लेप्टोप पर एक मुपाइप पहुंचे है जैसे शबूत गुजरेंगे वैसी कर वाइप तीन सो दो में मुकतना तर्च के है अब तक मोहन शर्मा के शब के पास से ही उसकी बाइक बैग लप्टोप और एक कट्टा भी पढ़ा हुआ था सूचना मिलते ही परीजन मौके पर पहुंचे तो वहीं इस बारे में थाना प्रभारी का कहना है कि पीडित के परीजनों की शिकायत के अधार पर अग्यात आरोप के खिलाफ हत्य का मामला दर्ज कर लिया गया है और अब शब को पोस्ट मॉटम के बाद परीजनों के हवाले कर दिया गया है अब देखने वाली बात यह होगी कि इस मामले में पुलिस की आग एक क्या कारवाई रहती है प्रतम तहलका के लिए पलवल से सौरभ वर्मा की र गर में बीमारी का रहना ऐसी ही समस्यां के समाधान के लिए तुरंत फोन करें साथ गंटों में 100% लाग गंटिक कार्ड के साथ वर्ल्ड फेमस बाबा अजमल खान मॉबाईल नमबर 9878678629